जी ऐसे जी कि जो पोलिंग का ख़त्म होने का वक्त जो सरकारी तौर पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान मुकर्रर करता है, उस वक्त तक जितने पोलिंग जितने भी वोटर जो हैं वो पोलिंग स्टेशन की हदूद के अंदर आ जाएं, वो सब वोट डालने के अहल हैं, चाहे उसके लिए जितना भी वक्त एक्सटेंड करना पड़े, उसके लिए प्रेसिडेंट अफसर उन सबको मौका देगा और वक्त की उसको देखे बगैर कि क्या टाइम हो चुका है। लेकिन शर्त यह है कि वक्त जो मुकर्रर वक्त है उस वक्त तक वो पोलिंग स्टेशन के हदूद के अंदर दाखिल हो चुके हो वोटर। अच्छा, जब आखिरी वोटर वोट डाल लेगा तो पोलिंग हर पोलिंग स्टेशन जो है उस पर पोलिंग बूथ होते हैं यकीनन, जो दो से चार तक हो सकते हैं। तो हर पोलिंग बूथ पर आखिरी काम जो जब आखिरी वोटर वोट डाल लेगा तो जो बेल्ट बॉक्स होता है उस बेल्ट बॉक्स पर एक चार सीलें सुबह के वक्त जब बेल्ट बॉक्स सील किया जाता है उस वक्त लगाई जाती हैं, और एक पांचवी सील उस जगह पर जहां से वोटर अपना वोट इंसर्ट करता है उस बेल्ट बॉक्स के अंदर, वहां पर पांचवी सील लगाई जाती है। और उसके बाद जब तमाम पोलिंग बूथ पर गिनती वोटिंग का अमल मुकम्मल हो जाए तो सारे पोलिंग बूथ के जो जितने पोलिंग ये बेल्ट बॉक्सेस हैं ये सारे किसी एक मरकजी जगह पर इकट्ठे किए जाते हैं और वहां पर प्रेसिडेंट ऑफिसर गिनती का अमल करता है, जहां पर पोलिंग स्टाफ और सिक्योरिटी पोलिंग स्टाफ के अलावा जो हर उम्मीदवार है उसका सिर्फ एक पोलिंग एजेंट उस गिनती में शामिल हो सकता है। आमतौर पर एक पोलिंग स्टेशन पर एक उम्मीदवार के उतने उम्मीद पोलिंग एजेंट होते हैं जितने वहां पर पोलिंग बूथ हों, लेकिन गिनती के अमल में उनमें से सिर्फ एक पोलिंग एजेंट गिनती के अमल में शामिल होगा। और इसी तरह जो एक्रीडेटेड ऑब्जर्वर्स हैं, चाहे वो मीडिया है या ऑब्जर्वेशन जो ऑब्जर्वर जो ऑर्गेनाइजेशन है उनके लोग हैं, वो भी वहां पर उसमें शामिल हो सकते हैं। गिनती के दौरान वो तमाम बेल्ट बॉक्सेस को खोले जाते हैं। अब यहाँ पर जो पोलिंग एजेंट का बड़ा अहम रोल है वो ये है कि पोलिंग एजेंट के पास अगर सुबह जो चारों पोलिंग बूथ बूथ के लिए जो बेल्ट बॉक्सेस सील किए गए थे उनके ऊपर एक मखसूस नंबर होता है, और वो मखसूस नंबर जो है जो एक सील पर होता है किसी और सील पर नहीं हो सकता। अगर पोलिंग एजेंट ने वो सील नंबर नोट किए हुए हैं तो जब गिनती के वक्त रिटर्निंग ऑफिसर प्रेसिडेंट ऑफिसर उन बेल्ट बॉक्सेस की सील्स को खोलता है तो ये पोलिंग एजेंट का इख्तियार और जिम्मेदारी है कि वो देखे कि क्या इन पोलिंग जो बेल्ट बॉक्सेस हैं इन पर सील के नंबर वही हैं जो सुबह जब सील किए गए थे उस वक्त जो नंबर मैंने नोट किए थे। इससे पता चल सकता है कि खुदा न खास्ता वहां पर बेल्ट बॉक्स की सील खोलकर उसमें कोई मसला, कोई इस तरह गलत काम तो नहीं किया गया। उसके बाद जो है दूसरी चीज जो अहम है देखने वाली पोलिंग एजेंट के लिए वो ये है कि जब पोलिंग किसी भी पोलिंग बूथ पर खत्म होती है तो वहां पर जो पोलिंग एजेंट मौजूद है उसको चाहिए कि असिस्टेंट प्रेसिडेंट ऑफिसर जो वहां पर मौजूद है उनसे पूछे कि कुल कितने बैलेट पेपर इशू हुए हैं इस पोलिंग बूथ पर। इस तरह पे जो जितने पोलिंग बूथ उस पोलिंग स्टेशन पर हैं उन सब के जो पोलिंग जो इशूड बैलेट पेपर्स हैं उनको जमा करके अगर उसे पता चलता है कि यहाँ पर 750 बैलेट पेपर्स इशू हुए हैं तो फिर जब गिनती के अमल में सारे के सारे बेल्ट बॉक्सेस को खाली करके कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली के जो बेल्ट पेपर्स हैं उनको अलग अलग किया जाएगा और उनकी टोटल काउंटिंग की जाएगी, तो फिर पोलिंग एजेंट को यहाँ देखना चाहिए कि क्या इनकी तादाद जो जारी करदा बैलेट पेपर हैं चारों पोलिंग बूथ पर उनके मुताबिक है या नहीं है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि ज्यादा बैलेट पेपर जो है वो यहाँ से बरामद हुए हैं इन पोलिंग बैलेट बॉक्सेस से। तो ये पोलिंग एजेंट की अहम जिम्मेदारियों में ये भी चीज शामिल है। तीसरा, जब गिनती होगी, गिनती के अमल में जो पोलिंग एजेंट ने बहुत जरूरी देखना है वो ये देखना है कि क्या जो बैलेट पेपर गिने जा रहे हैं उन बैलेट पेपर की पुश्त पर असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने एक सरकारी मोहर जिस पर एक मखसूस कोड नंबर होता है जो यकीनन उस पोलिंग एजेंट को मालूम होना चाहिए, क्योंकि सुबह जब पोलिंग स्टेशन कायम किया गया था तो जितनी सील्स मुख्तलिफ बूथ्स में तकसीम की गई थी तो अच्छा पोलिंग जिम्मेदार पोलिंग एजेंट जो है वो सील्स के नंबर नोट करता है। और फिर जब गिनती होती है तो गिनती के अमल में पोलिंग एजेंट को ये देखना चाहिए कि क्या तमाम जो पोलिंग बैलेट पेपर है उनकी पुश्त पर वो सरकारी नंबर वाली मोहर मौजूद है और असिस्टेंट प्रेसिडेंट ऑफिसर के दस्तखत मौजूद हैं या नहीं, क्योंकि अगर इनमें से एक भी चीज ना हो तो वो बैलेट पेपर जो है वो वैलिड बैलेट पेपर नहीं है, उसे गिनती में शामिल नहीं किया जा सकता।